आज हम लोग बात करेंगे WordPress versus website builders के बारे में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप लोग अभी स्टार्ट कर रहे हो अपनी वेबसाइट जर्नी को, कोई वेबसाइट बनाने का सोच रहे हो, तो इंटरनेट पे बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। Website Builders होते हैं, WordPress होता है, स्टैटिक एचटीएमएल होता है, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं अपनी वेबसाइट को डेवलप कराने के लिए। उसमें से जो दो मोस्ट पॉपुलर ऑप्शंस हैं, पहला है WordPress, second is website builders. तो आज हम इन दोनों का डिफरेंस समझेंगे, कौन से सिनेरियो में कौन सा प्रोडक्ट हमें यूज़ करना चाहिए। अगर आप लोग बिगनर हो तो ये वीडियो आपको डिसाइड करने में हेल्प करेगा। आज जो हम कंपेयर करेंगे वो करेंगे WordPress डॉट ऑर्ग का। डॉट ऑर्ग और डॉट कॉम में क्या फ़र्क होता है उसके लिए मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ, आपको आई बटन पर मिल जाएगा। मेनली डॉट ऑर्ग ही यूज़ होता है। तो website builders versus WordPress dot org के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। तो without any further delay let's get started. सबसे पहले समझते हैं कि WordPress और website builder में डिफरेंस क्या होता है। WordPress is a C M S, content management system. इसके थ्रू बहुत सारी अलग-अलग तरह की वेबसाइट्स बनाई जा सकती है, जैसे कि प्रोफेशनल ब्लॉग्स हो गए, ई कॉमर्स हो गए, ऑनलाइन स्टोर्स हो गए, सिंपल वन पेज वेबसाइट्स हो गए, लैंडिंग पेजेस हो गए, पोर्टफोलियो वेबसाइट हो गई, कुछ भी इससे बनाया जा सकता है। Website builder की बात करूं तो website builder is a non coding platform जिसके थ्रू वेबसाइट बनाई जा सकती है और इसमें कुछ ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज की रिक्वायरमेंट भी नहीं रहती है। कुछ कंपनीज हैं जैसे कि Zyro, Wix, Shopify and Carrd, ये सब Website Builders में आते हैं। अब अगर मैं इसके एडिटर की बात करूं तो Website builder में ड्रैग एंड ड्रॉप एडिटर आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जैसा आपको दिखेगा एडिटर में वैसा ही उसका प्रीव्यू भी दिखेगा वेबसाइट के ऊपर। WordPress की बात करूं तो यहाँ पर आपको ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं मिलता है। यहाँ पर एक ब्लॉक एडिटर होता है दैट इज ग्यूटनबर्ग, एंड यहाँ पे जो एडिटर पे जो आपको एलिमेंट्स दिख रहे हैं, ज़रूरी नहीं है कि प्रीव्यू के टाइम पर भी वैसे ही दिखे, डिज़ाइन यहाँ पर चेंज हो सकती है। ऑल्दो WordPress पे यहाँ पे पेज बिल्डर्स होते हैं जैसे कि एलिमेंट और जो Website Builders की फंक्शनैलिटी को मिमिक कर सकते हैं। ईज ऑफ यूज़ की बात करें तो Website Builders को यहाँ पे काफ़ी ईजी होता है यूज़ करना। It is like an iPhone of websites, सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप करो और आपकी वेबसाइट यहाँ पर तैयार। WordPress में it requires a learning curve, थोड़ा बहुत आपके पास टेक्निकल नॉलेज होना चाहिए, कैसे वर्क करता है, कैसे सेटअप करना है, तो एक स्लाइट लर्निंग कर्व रहता है WordPress के ऊपर। It is not as easy as website builders. Customization के बारे में बात करें तो Website builder में आप लोगों के पास लिमिटेड कस्टमाइजेशन होता है एंड कस्टमाइजेशन भी डिपेंड करता है कि आपने कौन सी कंपनी से वो प्रोडक्ट लिया है। जैसे wix पे कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस अलग होते हैं, shopify पे अलग होते हैं, तो हर कंपनी के अपने अपने कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस होते हैं। WordPress की बात करूं तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिस हिसाब की आपकी नीड्स है वैसे आप लोग कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और अगर आपको और कस्टमाइज़ करना है तो you can always hire a developer, वो भी यहाँ पर इस पर कस्टमाइज उसको कर सकता है।
थीम्स और टेम्पलेट्स की बात करूं तो website Builders में आपको टेम्पलेट्स देखने को मिल जाती है, लेकिन लिमिटेड नंबर्स में रहती हैं ये, और एक टेम्पलेट से दूसरी टेम्पलेट पे स्विच करना is not easy in website builders, क्योंकि जो डेटा रहता है वो कभी-कभार यहाँ पर चला जाता है और डेटा अच्छे से यहाँ पे माइग्रेट नहीं हो पाता है। वहीं पर ही WordPress के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको खूब सारी थीम्स, प्लगइन्स मिल जाते हैं। फ्री थीम्स भी है, पेड थीम्स भी होती है, और एक थीम से दूसरी थीम पे स्विच करना यहाँ पर काफ़ी इजी होता है। आपका जो डेटा रहता है वो इंटैक्ट ही रहता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। सो थीम्स और टेम्पलेट्स में WordPress यहाँ पर काफ़ी आगे है। अब डोमेन और होस्टिंग की बात करूँ तो अगर आप लोग website builder यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पर आपको सेल्फ होस्टेड होस्टिंग मिलती है, जहाँ से आप लोग अपनी प्लान लोगे, जैसे wix से लिया है तो wix वाले ही यहाँ पर होस्टिंग करेंगे, उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पेमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। डोमेन यूजुअली आपको एक साल का फ्री मिल जाता है, सब डोमेन आपको फ्री मिलता है फॉर एवर, लेकिन सब डोमेन किसी काम का नहीं होता है, तो आपको जो प्राइमरी डोमेन नेम रहता है जैसे कि kripesh डॉट कॉम, इसके लिए आपको पे करना पड़ सकता है फ्रॉम नेक्स्ट ईयर, या फिर किसी एक अलग डोमेन नेम रजिस्ट्रार के थ्रू भी आप लोग इसको परचेज कर सकते हैं। WordPress के बारे में बात करी जाए तो WordPress में आपको डोमेन और होस्टिंग अपना यहाँ पर लेना पड़ेगा और आप लोग उसको कहीं से भी ले सकते हो, ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि उन्हीं की कंपनी से आपको लेना है, कहीं से भी आप लोग डोमेन और होस्टिंग ले सकते हो। अगर बिगनर हो तो you can go with Hostinger, and Hostinger is our today's video sponsor as well, जो कि एक affordable hosting ऑप्शन है स्पेशली बिगनर्स के लिए, जो आपको अच्छी स्पीड दे देता है, अच्छा अप टाइम दे देता है। उसके इंडिया में डेटा सेंटर्स भी आ गए हैं अब, बैकअप भी यहाँ पर अच्छे हैं, लोड हैंडलिंग भी कर लेता है, और फ्री डोमेन भी आपको इनके प्लान्स में मिल जाएगा। अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से जाके परचेज करोगे और कूपन कोड एंटर करोगे KRIPESH, तो यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा discount भी मिल जाएगा। और मेरे लिंक से लोगे तो आपको मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम में भी फ्री एंट्री मिल जाएगी, जहाँ पे मैंने एक्सप्लेन किया है कि Hostinger को यूज़ कैसे करना है। तो बिगनर्स के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अब बात करते हैं हम लोग स्पीड के बारे में। Website builder is not known for speeds, हालांकि आजकल वो काफ़ी मॉडर्न हो गए हैं, काफ़ी लाइट वेट हो गए हैं, तो इस वजह से आपको डिसेंट स्पीड्स मिल जाएगी, लेकिन बहुत ज़्यादा यहाँ पर एकदम आपको हाई स्पीड्स देखने को यूजुअली नहीं मिलती है Website Builders के ऊपर। वहीं पर ही अगर मैं बात करूं WordPress की, तो WordPress पे speed depends upon your optimization. ज़रूरी नहीं है कि आपको स्पीड मिले, लेकिन ये भी ज़रूरी नहीं है कि आपकी स्पीड यहाँ पर कम हो जाए। डिपेंड करता है कि आपने उसको ऑप्टिमाइज़ कैसे किया है। You can get a very high speed और you can get the worst speeds out there. तो काफ़ी कुछ यहाँ पर आपके ऑप्टिमाइजेशन पे डिपेंड करेगा कि आपने थीम कैसे यूज़ करी है, प्लगइन्स कौन से यूज़ करें, उसको ऑप्टिमाइज़ कैसे कर रहे हो, होस्टिंग कौन सी यूज़ करी है, सीडीएन कौन सा यूज़ किया है। तो बहुत सारी यहाँ पे चीज़ें होती है, इसको मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ अपने एक वीडियो में, वो भी आपको आई बटन पे मिल जाएगा कि ऑप्टिमाइज़ कैसे करते हैं अपनी WordPress वेबसाइट को। सिक्योरिटी की बात करी जाए तो website builder में इट इज़ ईजी. सिक्योरिटी की यहाँ पे पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है उस कंपनी की। मान लो मैंने स्क्वायर स्पेस से लिया है तो स्क्वायर स्पेस ही यहाँ पे पूरी सिक्योरिटी दिखा है। shopify पे मेरा स्टोर है तो shopify will be responsible for the security of my whole store. Customer का डेटा, पेमेंट डेटा, सब कुछ shopify की यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी। WordPress की बात करूँ तो with WordPress security is your responsibility. WordPress का यहाँ पे कोई हाथ नहीं रहता है। होस्टिंग आपने कहीं से ली है, थर्ड पार्टी प्लगइन्स का हम लोग यूज़ करते हैं, थीम्स का यूज़ करते हैं, जिसमें कभी कभार यहाँ पर वल्नरेबिलिटीज़ भी निकल जाती है। तो you need to learn how to secure your website. उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बना के रखा है, वो भी आपको आई बटन पे मिल जाएगा। अगर आप लोग WordPress यूज़ कर रहे हो तो it is a must watch, जाके देख लो। एसईओ के बारे में बात करी जाए तो website builder में it is good for beginners. SEO ठीक है, ठीक ठाक सी हो जाती है, यहाँ पर आप लोग मेटा डेटा वगैरह एडिट कर सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा हाई लेवल की एसईओ यहाँ से पॉसिबल नहीं होती है। WordPress की बात करी जाए तो WordPress पे काफ़ी अच्छे प्लगइन्स को इंस्टॉल किया जा सकता है फॉर फ्री, जैसे कि रैंक मैथ एक काफ़ी अच्छा प्लगइन है, for free you can install it and it can give you some good results at customizing the SEO. आप काफ़ी सारी चीज़ें उसमें कस्टमाइज कर सकते हो उस एक प्लगइन के through, and that is also for free. तो एसईओ में WordPress is a bit better अगर आपको एसईओ ऑप्टिमाइजेशन करना है तो। अगेन ये खुद से करना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि प्लगइन डाल दोगे अपने आप हो जाएगा, आपको यहाँ पर एफर्ट देने पड़ेंगे। सपोर्ट की बात करी जाए तो website builder is easy to get support. सिर्फ आपको एक ही कंपनी से यहाँ से सपोर्ट चाहिए, सिर्फ वहाँ पे यूजुअली चैट का या फिर कॉल के ऑप्शंस होते हैं, चैट, कॉल, फॉर्म्स, ईमेल्स, सबके आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं। WordPress की बात करी जाए तो you need to contact different companies for different issues. मान लो होस्टिंग में मेरी प्रॉब्लम आ रही है, थीम्स में प्रॉब्लम आ रही है, प्लगइन्स में आ रही है, तो तीनों के अलग अलग कंपनीज है और प्लगइन्स में भी मैंने बहुत सारे प्लगइन्स यूज़ करे हैं, तो ऐसा नहीं है कि एक ही कंपनी है जो सारे प्लगइन्स को मैनेज कर रही है। तो मुझे हर कम जिस पे मुझे इशू आ रहा है पहले वो फाइंड आउट करना पड़ेगा एंड then फिर मुझे उनसे कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। तो एक वन स्टॉप सॉल्यूशन यहाँ पर आपको नहीं मिलता है WordPress पे रिगार्डिंग सपोर्ट। और कभी कभार ऐसा भी होता है कि they play the blame game, themes वाले बोलते हैं कि प्लगइन की यहाँ पे प्रॉब्लम है, प्लगइन वाले यहाँ पे बोलते हैं कि थीम्स की प्रॉब्लम है। तो आपको काफ़ी डीप डिग डाउन करके वो देखना पड़ता है कि एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या हो रही है। So support wise website builder is definitely better. अब यहाँ पर एक्सपोर्ट या वेबसाइट को मूव करने की बात करी जाए तो website builder को यहाँ पे इजीली मूव नहीं किया जा सकता है। जैसे Wix, Wix is a sticky product. एक बार मैंने अपनी वेबसाइट बना ली तो मैं विक्स से स्क्वायर स्पेस पे उसको शिफ्ट नहीं कर सकता हूँ। अगर मैं स्क्वायर स्पेस पे जाऊँगा तो मुझे अपनी पूरी वेबसाइट नहीं बनानी पड़ेगी फिर से, डिपेंडिंग अपॉन स्क्वायर स्पेस का वहाँ पर कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके हिसाब से मुझे अपनी वेबसाइट डिज़ाइन करनी पड़ेगी। WordPress में you can easily move your website, आप लोग होस्टिंग मूव कर सकते हो, आप लोग थीम्स मूव कर सकते हो, you can easily move your data, उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती। टाइम की बात करी जाए तो website builder पे यहाँ पे काफ़ी जल्दी आप लोग वेबसाइट डेवलप कर सकते हो, विद इन अ डे और टू आपकी वेबसाइट यहाँ पे रेडी टू लॉन्च हो जाएगी। WordPress में टाइम डिपेंड्स अपॉन कि आप उसमें क्या क्या चीज़ें इंप्लीमेंट कर रहे हो। एक हफ्ते से लेके एक या दो महीने तक भी लग सकता है, अगेन डिपेंडिंग कि आप लोग किस टाइप किस टाइप की वेबसाइट बना रहे हो। प्राइसिंग की बात करी जाए तो website builder पे आपको वन प्राइसिंग वाला फंडा रहता है कि एक कंपनी है सिर्फ उनको प्राइसिंग आपको पे करनी है, दैट्स इट. WordPress पे pricing depends upon many thing, आपको होस्टिंग के लिए देना है, आपको डोमेन के लिए देना है, आपने अगर कोई पेड थीम यूज़ करी उसके लिए देना है, प्लगइन्स जो भी आप पेड यूज़ कर रहे हो उसके लिए देना है, थीम्स के लिए देना है। तो कॉस्टिंग डिपेंड्स कि आपने कौन कौन सी सर्विस ली है और आपको सबको सेपरेटली पे करना है, ऐसा नहीं है। अगेन कोई वन स्टॉप सॉल्यूशन नहीं है कि आपने इसको पे कर दिया एंड बाकी सबको पेमेंट हो जाएगी, ऐसा WordPress पे नहीं होता है। WordPress की कॉस्ट के लिए एक आई बटन पे मैं आपको वीडियो दे दूंगा, आप लोगों को अगर डीप में जानना है कि WordPress की क्या क्या कॉस्ट आती है तो वो जाके आप लोग देख सकते हो। नाउ क्वेश्चन इज कि दोनों में से यहाँ पर सस्ता कौन सा है। अगर आप लोग स्टार्ट कर रहे हो तो website builder is a cheaper option in my experience, लेकिन जब आप लोग एक एडवांस लेवल पे पहुंच जाते हो तो फिर यहाँ पर WordPress की कॉस्ट कम लगने लग जाती है और website builder की ज़्यादा लगने लग जाती है। ऐसा इसलिए, पहले तो website builder यहाँ पे सिर्फ एक ही वेबसाइट पे काम करता है, मतलब अगर जैसे मैंने ट्वेल्व डॉलर का प्लान लिया है तो उस पर सिर्फ एक ही वेबसाइट एक्टिवेट रहेगी, एक ही डोमेन एक्टिवेट रहेगा। तो अगर मुझे एक और वेबसाइट बनानी है उसके लिए अगेन मुझे यहाँ पे डॉलर ट्वेल्व पे करना पड़ेगा। और सेकंड, जो उसके प्रीमियम पैकेजेस रहते हैं, जो उसके सुपीरियर पैकेजेस रहते हैं, अगर मुझे उसमें से कोई एक फीचर यहाँ पर चाहिए तो मुझे वो पूरा प्लान ही लेना पड़ेगा। ऐसी कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है कि मैं उसमें से सिर्फ एक फीचर ले सकूं। जैसे मुझे मान लो एडवांस एसईओ करना है, उन्होंने कहा कि अगर आपको एडवांस एसईओ करना है तो फिर यहाँ पर आपको बीस डॉलर देने पड़ेंगे, थर्टी डॉलर देने पड़ेंगे पर मंथ। तो मुझे सिर्फ एडवांस एसईओ के लिए मुझे वो वाले प्लान पे अपग्रेड करना पड़ेगा। लेकिन WordPress पे ऐसा नहीं होता है। WordPress पे जो फीचर मुझे चाहिए, मैंने कहा यार मुझे एसईओ करना है, मैंने जाकर रैंक मैथ का प्लगइन ले लिया, दैट इज इट। एक बार पेमेंट करी साल भर के लिए, अब मैं फ्री हूँ। So for advance website WordPress is a bit cheaper और for beginners website builder cheap option भी रहता है और काफ़ी ईजी टू यूज़ भी रहता है। Now coming on to the bottom line, अगर आप लोग एक बिगनर हो, आपको डिस्प्ले वेबसाइट बनानी है, ईजी टू यूज़ होना चाहिए, फास्ट होना चाहिए, जल्दी वेबसाइट बन जाए और ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज की भी रिक्वायरमेंट नहीं हो, तो फिर website builder एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, जैसे कि zyro, स्क्वायर स्पेस, wix, कार्ड, ये सब आपके लिए अच्छे ऑप्शन रहेंगे। अगर आप लोग यहाँ पर ब्लॉगिंग कर रहे हो या फिर आपको ज़्यादा कस्टमाइजेशन चाहिए, ज़्यादा कंट्रोल चाहिए, ज़्यादा स्पीड चाहिए और आपको प्रॉब्लम नहीं है टेक्निकल चीज़ें सीखने के लिए, आप लोग ठीक है, आप लोग कह रहे हो कि नहीं यार मैं दो तीन हफ्ते का कोर्स कर लूँगा, मैं वीडियोस देख सकता हूँ, then WordPress is a good option. और ब्लॉगिंग अगर कर रहे हो तो WordPress is the only option that we have, only good option मेरे हिसाब से। Website builder पर भी ब्लॉगिंग हो जाती है लेकिन उस लेवल की नहीं हो पाती है जिस लेवल पे WordPress पे आप लोग कर सकते हो। और ई कॉमर्स की बात करी जाए तो ई कॉमर्स पे वो दोनों पे हो जाता है। अगेन मेरी रिकमेंडेशन में अगर आप लोग स्टार्ट कर रहे हो तो start with a website builder, जैसे कि shopify काफ़ी अच्छा है ई कॉमर्स के लिए, क्योंकि उसमें फिर आपको कोई टेंशन नहीं रहती है, सिक्योरिटी के कोई इश्यूज नहीं है, स्पीड के कोई इश्यूज नहीं है, ज़्यादा हेडेक नहीं रहता है मेंटेनेंस के रिलेटेड। आपको एक्सपेंसिव लगेगा लेकिन बिलीव मी, जब आप लोग ई कॉमर्स स्टोर रन कर रहे हो तो your main idea should be how should I market it, how should I spend my time in marketing, ना कि मैं अपना स्टोर कैसे मैनेज करूँ, ना कि मैं ये देखूँ सिक्योरिटी कैसी है, स्पीड कैसी आ रही है और सारे कस्टमर्स का डेटा सेफ है कि नहीं है, वायरस वगैरह तो नहीं है और सारे प्रोसेसेस सही से वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। इंस्टेड मैंने कहा कि मैं shopify ले रहा हूँ, उस पर मेरा ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं होगा and the rest of the time I will be spending on marketing, कि मुझे मार्केट कैसे करना है, मुझे अपनी सेल्स कैसे बढ़ानी है। मेरे हिसाब से स्टार्टिंग में ई कॉमर्स के लिए website builder is a good option like Shopify.
और I think I have covered all the major factors here जिससे आप लोग खुद अपने लिए यहाँ पर डिसीजन ले पाओ। और अगर आपको कुछ डाउट है तो आप लोग नीचे मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। And that is it for this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.